सिंदेवाई तहसिल में तेंदुए की धशत जारी है और अब तेंदुए ने सिंदेवाई से लगबग 5 किलो मिटर की दूरी परसीत मूर्माडी गाओं में चरवाहे का शिकार किया सिंदेवाई तसिल से लगभग पांच किलिमीटर के अंतरपस्ति मूर माडी में एक बार फिर तेंदुय ने तीसरा शिकार किया और एक कुछी दिनों में ये तीसरी घटना हुई रहवार को शाम के समय चरवाहा अपने जानोरों को जंगल से वापस ला रहा था उसी दोरान चरवाहात तुलसी राम पेनना उम्र लगभग 65 वर्ष बताई जारी है उस पर तेंदुय ने हमला किया तथा उसे कुछ दूर तक घसिटते विए ले जाकर उसका शिकार किया बीते तकरीबन आठ दिनों के अंदर ये तीसरी घटना है इसके पहले इसी तहसिल में गटबोरी गाउं में तेंदुय ने दो लोगा शिकार किया मुर्वाडी के घटना के बाद गाउं आस्यू में आक्रुष व्याप्त है और जब तक पालक मंदरी घटना स्तल पर भेट देकर कारवाई का आदेश नहीं देंगे तक शयोग को यहां से उठाने नहीं देंगे ऐसी स्पल्ज भूंका नागरी बने ली इस घटना से पूरे परसर में तनाओ का वातावर्ण व्याप्त हो गया था श्रमिक एलकार की नेता पारोमिता गोस्वामी घटना सर्थ पर पहुची तथा गाम वास्यों से चर्चा की पारोमिता गोस्वामी ने वनमंत्री सुधिर मुनगंटिवार से संपर्ख साथा अधिविशिन गवाज सुधिन मुनगंटिवार ने गाउवासियों से मुलाकात करने की बात कही। उसके बाद शोको गाउवासियों ने उठाने दिया। अगर वही यह भी कहा गया कि अगर वन मंत्री भेट नहीं देंगे तो वे वन वाके कारले को ताला जड़ देंगे। ऐसा भी इशारा किया गया। पारुमिता गुस्वामी ने उपत्रकारों से बादचित के दरौन कहा। भुमिका गितली की जो परेंत वन मंत्री साहिब आमचे सोबद बोलनार नहीं तो परेंत आमी प्रेत उचलनार नहीं। श्रमी के लगा शंबट टके गावकरेंचे बाजूने आहे आनी जे काई निरने गावकरी घेती त्याला आमी शंबट के साथ देऊ त्यांदोलनात आमी पूर्ण पाठिम बादें। तिंत्य के लगातार हो रहे हमले के चलते ही नागरिकों में दहश्यत दिखाई दे रही है कि कब कहा से कौन सी अनुहनी घटना फिर सुनाई दे।